दोस्तों, इंडिया जिस तरीके से अपने बेड़े के लिए एयरक्राफ्टों का निर्माण कर रहा है और जिस तरीके से इंडियन बेड़े को मजबूत करने का प्लान बनाया जा रहा है, उसे लेके आप लोगों के मन में एक सवाल तो जरूर उठता होगा कि भविष्य में Indian Air Force का बेड़ा किस तरीके का होगा। मतलब Indian Air Force के बेड़े में भविष्य में कौन कौन सा एयरक्राफ्टों को शामिल करने का तैयारी किया जा रहा है। और दोस्तों, इस सवाल का जवाब रविवार के दिन Air Chief Marshal VR Chaudhari की तरफ से दिया गया। दोस्तों, VR Chaudhari की तरफ से दिया गया बयान में एयरफोर्स के भविष्य के बारे में कई तरीके के बातों का खुलासा करते हुए ये भी जानकारी दिया गया है कि एयरफोर्स किस किस तरीके के एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में induct करने को लेके तैयारी कर रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आने वाले समय में Indian Air Force का रूप कैसा होगा और किस तरीके से एयरफोर्स के मॉडर्नाइजेशन को आगे बढ़ाया जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, Air Chief Marshal VR Chaudhari की तरफ से हाल ही में एक बयान देते हुए खुलासा किया गया है कि Indian Air Force के जो ताकत है उसे किस तरीके से indigenisation के थ्रू मजबूत किया जाएगा। VR Chaudhari ने अपने बयान में बताया कि Indian Air Force अपने बेड़े में Advanced Medium Combat Aircraft मतलब AMCA एयरक्राफ्टों के साथ Light Combat Aircraft Mark one A, Mark two को शामिल करेगा और इसके साथ साथ 114 multirole फाइटर एयरक्राफ्टों को भी Make-in-India के अंतर्गत Indian Air Force के बेड़े में शामिल किया जाएगा। दोस्तों, Air Chief Marshal की तरफ से ये भी बताया गया है कि ये जो इंडिजनाइज तरीके से बनाए जाने वाले एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के बेड़े में शामिल किया जाएगा, ये खाली Indian Air Force के ताकत को ही मजबूत नहीं करेगा, बल्कि जो डोमेस्टिक एविएशन इंडस्ट्री है, जिसे कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के Aatmanirbhar भारत initiative के अंतर्गत मजबूत किया जा रहा है, उसमें भी काफी बड़ा मजबूती लाएगा। दोस्तों, Air Chief Marshal का ये भी कहना था कि एयरक्राफ्ट के फ्रंट में Indian Air Force में AMCA, LCA Mark one और LCA Mark two जैसे एयरक्राफ्टों को आने वाले कुछ सालों में जहां पे शामिल किया जाएगा, तो वहीं पे दूसरी तरफ 114 multirole फाइटर एयरक्राफ्ट का जो प्रोसेस है वो भी सही ढंग से आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, Air Chief Marshal की तरफ से ये भी जानकारी दिया गया है कि ऑलरेडी Indian Air Force की तरफ से सात स्क्वाड्रन AMCA एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने को लेकर कमिटमेंट किया गया है। पर LCA Mark two मतलब Tejas Mark two medium weight fighter एयरक्राफ्टों को लेकर कितना संख्या का एयरक्राफ्ट बेड़े में शामिल किया जाएगा, इसके ऊपर डिसीजन तब लिया जाएगा जब पहला production model बाहर आएगा और उसके बाद एयरफोर्स के द्वारा एयरक्राफ्टों को एक एक करके अपने बेड़े में induct भी किया जाएगा। एयरफोर्स चीफ का ये भी कहना था कि एयरफोर्स हमेशा से ही क्वालिटी को इसके परफॉर्मेंस के बेस में इंक्रीज करने के पक्ष में है और उसके साथ साथ एयरक्राफ्टों के रेट ऑफ इंडक्शन को भी इंक्रीज किया जाएगा। हालांकि दोस्तों, जब एयरफोर्स चीफ को एस फोर हंड्रेड मिसाइलों को बेड़े में शामिल करने को लेके सवाल पूछा गया और ये पूछा गया है कि एस फोर हंड्रेड के टाइमलाइन को लेके एयरफोर्स के द्वारा किस तरीके से आगे बढ़ा जा रहा है, तब उनके तरफ से भी कई बातों का खुलासा किया गया। उनके बयान के मुताबिक एस फोर हंड्रेड को जो बेड़े में induct किया जा रहा है वो शेड्यूल के अंतर्गत ही हो रहा है। फर्स्ट फायरिंग यूनिट को ऑलरेडी induct किया गया है और डिप्लॉय कर दिया गया है, जबकि उनका ये भी कहना था कि सेकेंड यूनिट जो है उसे फिलहाल induct करने के प्रोसेस के तहत आगे बढ़ाया जा रहा है। एस फोर हंड्रेड मिसाइलों को रशिया के तरफ से शेड्यूल के अंतर्गत ही डिलीवर किया जाएगा और एयरफोर्स आशा करता है कि नेक्स्ट ईयर के अंत तक सभी एस फोर हंड्रेड सिस्टमों को रशिया के तरफ से इंडिया को सौंप दिया जाएगा। एयरफोर्स चीफ के सामने जब एयरफोर्स के मॉडर्नाइजेशन और एयरफोर्स के सामने के चैलेंज को लेकर सवाल किया गया तो उनके तरफ से टू फ्रंट वॉर के ऊपर भी कई तरीके का खुलासा किया गया। हालांकि उनका ये कहना था कि जो मल्टीपल फ्रंट है उसका खतरा एग्जिस्ट करता है और एयरफोर्स के कैपेबिलिटी को दो फ्रंट के लड़ाई के लिए तैयार किया जा रहा है। कई तरीके के प्लेटफॉर्मों को एयरफोर्स के बेड़े में शामिल करते हुए इस कैपेबिलिटी को बूस्ट किया जा रहा है। हालांकि जमीन को लेकर उनका ये भी कहना था कि जमीन में एयरफोर्स को अधिक मात्रा में रैडार्स और सरफेस टू एयर मिसाइलों का आवश्यकता है जो इंडिजीनियस सोर्सेस के थ्रू शामिल किया जाएगा। हालांकि उनके तरफ से ये भी बताया गया है कि इंडिजीनियस सोर्सेस के थ्रू इन चीजों को शामिल किया भी जा रहा है। एयरफोर्स के चीफ के तरफ से ये भी बताया गया है कि एयरफोर्स जो सेंटर के Aatmanirbhar भारत के संकल्प है उसके साथ है और इसी कारण से क्विकली एयरफोर्स में कई तरीके के प्लेटफॉर्मों को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, जिनमें लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर एयरक्राफ्ट से शुरू करके रडार सिस्टम तक शामिल है। दोस्तों अब बड़ा सवाल यह है कि एयरफोर्स के बेड़े में जिन एयरक्राफ्टों को शामिल करने का इरादा बनाया जा रहा है, मतलब Tejas mark one A, mark two और AMCA एयरक्राफ्ट, ये कितना संख्या में कब तक बेड़े में शामिल होगा। फिलहाल दोस्तों अगर देखा जाए तो तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों को लेकर रिपोर्ट ये है कि ऑलरेडी Indian Air Force को बत्तीस के बत्तीस मार्क वन स्टैंडर्ड के सिंगल सीटेड एयरक्राफ्टों का डिलीवरी कर दिया गया है और इसके बाद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से पहले ऑर्डर के अंतर्गत ट्विन सीटेड तेजस एयरक्राफ्टों के ट्रेनर वेरिएंटों का निर्माण का काम किया जा रहा है और इसके बाद दूसरे ऑर्डर के अंतर्गत जो दस ट्विन सीटेड एयरक्राफ्ट है उसका निर्माण का काम किया जाएगा। हालांकि इसके बाद ही मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन का काम शुरू किया जाएगा और रिपोर्ट के मुताबिक पहला mark one A aircraft Indian air force को साल दो हज़ार चौबीस में मिलेगा, जबकि साल दो हज़ार अट्ठाईस तक सभी एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जाना है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Indian Air Force के तरफ से पहले बैच के अंतर्गत टोटल चालीस तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है, जिनमें सोलह आईओसी मतलब इनिशियल ऑपरेशनल क्लियरेंस वेरिएंट, जबकि सोलह एफओसी मतलब फाइनल ऑपरेशनल क्लियरेंस वेरिएंट है। हालांकि इसके अलावा पहले बैच के अंतर्गत आठ ट्विन सीटेड एयरक्राफ्टों का भी ऑर्डर दिया गया है। दूसरे बैच में पिछले साल के मार्च महीने में तिरासी एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है, जिनमें दस twin seated FOC mark one variant के एयरक्राफ्ट है, जबकि बाकी के तिहत्तर मार्क वन ए स्टैंडर्ड के एयरक्राफ्ट है, जिसे मार्क वन के एनहांस वेरिएंट के रूप में देखा जा रहा है और इसमें कई तरीके के इंप्रूवमेंट किया गया है। जबकि दोस्तों दूसरे तरफ अगर तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल इन एयरक्राफ्टों के जो पहला प्रोटोटाइप है उसके निर्माण का काम चल रहा है और इस साल के अंत तक पहला प्रोटोटाइप को रोल आउट भी किया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक साल के अंत तक या फिर अगले साल एयरक्राफ्टों के फर्स्ट फ्लाइट को भी अंजाम दिया जाना है और तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को साल दो हज़ार तक एयरफोर्स के बेड़े में शामिल करने का इरादा भी रखा जा रहा है। दोस्तों, तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट को मार्क वन के मुकाबले में काफी अधिक एनहांस किया गया है और दोस्तों खाली एयरक्राफ्टों में इंटरनल बदलाव नहीं बल्कि एक्सटर्नली भी एयरक्राफ्ट को बदला गया है। Mark two aircraft mark one या मार्क वन ए के मुकाबले में अधिक बड़ा, अधिक वजनी, अधिक पेलोड लेने का क्षमता वाले एयरक्राफ्ट के साथ साथ अधिक रेंज और अधिक हार्ड पॉइंट वाला एयरक्राफ्ट भी है। मतलब ये एयरक्राफ्ट अधिक वजन के ही केवल मात्र नहीं बल्कि अधिक संख्या के मिसाइलों को भी कैरी करने में समर्थ होगा। दोस्तों, एयरक्राफ्ट में नए इंजन का भी इस्तेमाल किया जा रहा है जो पहले के मुकाबले में अधिक ताकतवर है। फिलहाल एयरफोर्स के चीफ के तरफ से कितने संख्या के एयरक्राफ्टों को शामिल किया जाएगा इसका जानकारी तो नहीं दिया गया है, लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ये जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है इसका ही इस्तेमाल करके Indian Air Force अपने बेड़े के सिपकैट जैगुअर, डिसॉल मिराज 2000 और मिग 29 जैसे एयरक्राफ्टों का रिप्लेस करेगा। और एयरफोर्स के अगर बेड़े को देखा जाए तो एयरफोर्स के बेड़े में करीब करीब 65 मिग 29, 51 मिराज 2000 और करीबन 130 सिपकैट जैगुअर एयरक्राफ्ट है। मतलब करीब करीब 246 एयरक्राफ्टों को रिप्लेस किया जाना है। पर अभी से ये नहीं कहा जा सकता कि इन सभी एयरक्राफ्टों को तेजस एयरक्राफ्टों के द्वारा ही रिप्लेस किया जाएगा। हालांकि ये भी हो सकता है कि इसमें AMCA एयरक्राफ्टों को भी इंट्रोड्यूस करते हुए इन एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट प्रोग्राम में AMCA का भी इस्तेमाल किया जाए। पर दोस्तों ये बात तो सही है कि तेजस एयरक्राफ्टों के मार्क टू वेरिएंटों को Indian Air Force के द्वारा बड़े मात्रा में अपने बेड़े में शामिल किया जाएगा, क्योंकि ये काफी हद तक मीडियम वेट के एयरक्राफ्टों की आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है और Indian Air Force को मीडियम वेट के कई सारे एयरक्राफ्टों का जरूरत है। AMCA एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो फिलहाल इन एयरक्राफ्टों के भी जो टाइटेनियम ब्लॉक हेड है उसके मेटल कटिंग सेरेमनी को अंजाम दिया जा चुका है। मतलब एक तरीके से एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के ऊपर काम शुरू हो गया है और रिपोर्ट के मुताबिक जो AMCA एयरक्राफ्ट है इन एयरक्राफ्टों के जो पहला प्रोटोटाइप है वो संभावित साल 2024 या 25 में अपना पहला उड़ान भरे। एयरक्राफ्टों को फिलहाल साल 2030 से 32 के अंदर बेड़े में शामिल करने का इरादा रखा जा रहा है, लेकिन कुछ सोर्सेस का यह भी कहना है कि Indian Air Force को शायद इतना लंबा समय ना लगे, बल्कि इससे पहले ही मतलब साल 2028-29 तक ये एयरक्राफ्ट तैयार होकर बेड़े में शामिल हो जाए। AMCA एयरक्राफ्टों को टोटल दो ब्लॉक में निर्माण किया जाएगा, जिनमें पहला तो मार्क वन स्टैंडर्ड होगा जबकि दूसरा इससे भी एनहांस मार्क टू स्टैंडर्ड होगा। दोस्तों AMCA एयरक्राफ्टों को लेकर अब तक एयरफोर्स की तरफ से जो कमिटमेंट किया गया है उसके अंतर्गत टोटल सात स्क्वाड्रन AMCA एयरक्राफ्टों को खरीदा जाना है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि इनिशियली एयरफोर्स कम से कम तो 126 से 140 AMCA एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करेगा, जिनमें दो स्क्वाड्रन मार्क वन एयरक्राफ्ट जहां पे होगा तो वहीं पे पांच स्क्वाड्रन मार्क टू एयरक्राफ्ट होगा। हालांकि 114 multirole फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब MRFA टेंडर को लेके अब तक सही कोई टाइमलाइन के बारे में पता नहीं चला है और एयरफोर्स के चीफ के तरफ से भी इसके एग्जैक्ट टाइमलाइन का खुलासा नहीं किया गया है। पर रिपोर्ट के मुताबिक एयरफोर्स इस प्रोजेक्ट को लेके भी काफी तेज रफ्तार से आगे बढ़ना चाहता है और प्रोसेस को आगे बढ़ाया भी जा रहा है। फिलहाल टेंडर के मुताबिक Indian Air Force के सामने आठ एयरक्राफ्टों का ऑफर हुआ है, जिनमें अमेरिका के बोइंग कंपनी के द्वारा F A eighteen super hornet block three aircraft के साथ F fifteen E X ईगल टू एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया है तो वहीं पे लॉकहीड मार्टिन के तरफ़ से एफ़ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्ट का ऑफ़र किया गया है। रशिया के मिकोयान कॉर्पोरेशन के तरफ़ से जहाँ पे मिग थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया है तो वहीं पे सुखोई डिज़ाइन ब्यूरो के तरफ़ से अपने सुखोई थर्टी फाइव का ऑफ़र किया गया है। हालाँकि यूरोप के तरफ़ से तीन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है, जिनमें स्वीडन के साब ग्रुप के तरफ़ से भारत के सामने J S thirty nine Gripen E F एयरक्राफ्टों का ऑफ़र रखा गया है तो वहीं पे डैसॉल्ट एविएशन के तरफ़ से राफेल और यूरोफाइटर कॉन्सोर्शियम के तरफ़ से यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्टों का पेशकश रखा गया है। दोस्तों एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आने वाले कुछ महीनों के अंदर इनमें भी एयरक्राफ्ट को फाइनलाइज करते हुए नेगोशिएशन को आगे बढ़ाया जाए, जबकि हाल ही में MRFA टेंडर को लेकर यह भी खबर आया था कि इससे टोटल दो हिस्से में बांटते हुए पहले हिस्से के अंतर्गत 54 एयरक्राफ्टों को ओईएम के साथ समझौते के तहत बेड़े में शामिल किया जाए, जबकि बाकी के 60 एयरक्राफ्टों को ज्वाइंट वेंचर से एयरफोर्स के द्वारा खरीदा जाए। हालाँकि इन 54 एयरक्राफ्टों को भी दो हिस्से में बांटा गया है, जिनमें 18 एयरक्राफ्ट डायरेक्टली जहाँ पे ओईएम से बन के भारत को मिलेगा तो वहीं पे बाकी के 36 एयरक्राफ्टों को Make-in-India initiative के अंतर्गत भारत में निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, दूसरे हिस्से को लेकर बताया जा रहा है कि ये संपूर्ण रूप से ज्वाइंट वेंचर के साथ डील करते हुए आगे बढ़ाया जाएगा और ये भी संपूर्ण रूप से इंडिया में ही Make-in-India initiative के अंतर्गत बनेगा, जबकि इन एयरक्राफ्टों को इंडियन करेंसी से भी खरीदा जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।